वेलकम दोस्तों, आज आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके YouTube channel get set TET पर। आज हम फिर से जीके और साइंस के कुछ महत्वपूर्ण सवाल आपके सामने लेकर के आए, आए हैं। चलिए फिर से इसे एक बार शुरू करते हैं। What is laughing gas? Laughing gas यानी हंसने वाली गैस कौन सी है? तो जैसा कि इस चित्र के द्वारा समझाया जा रहा है, option A nitrous oxide, option number A. इसका यूज़ कहाँ पे किया जाता है? डेंटिस्ट जो होते हैं, दांतों के डॉक्टर, वो लोग इसमें इसका यूज़ करते हैं। ठीक है, तो इसको याद रखेंगे। आगे चलते हैं। The two elements that are frequently used for making transistors. आपने ये ट्रांजिस्टर्स अक्सर अपने इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में देखे होंगे। ये किसके बने होते हैं? पहले इसका आंसर कर लेते हैं। इसका आंसर है सिलिकॉन और जर्मेनियम से मिलकर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर है। ये ट्रांजिस्टर्स होते हैं। इनका यूज़ क्या होता है? इनका यूज़ ये होता है कि ये वीक सिग्नल्स को, एम्पलीफायर के जो वीक सिग्नल्स होते हैं उसको ये इंक्रीज़ करते हैं। क्या करते हैं? बढ़ाते हैं। और ये कंट्रोल करते हैं किसको? करंट को भी कंट्रोल करते हैं, कब कितना भेजना है और कितना नहीं भेजना और कितना रोकना है, ये सब इलेक्ट्रिक सर्किट में इसका ही काम होता है। इसका क्या नाम है? ट्रांजिस्टर्स। तो इसका आंसर हो गया option number B, silicon germanium. आगे चलते हैं। The filament of the electric bulb is made of. जो आपका जो बल्ब होता है उसमें आपने देखे होंगे इस तरीके के वायर के साथ एक स्प्रिंग लगी होती है बल्ब में, तो वो ये जो स्प्रिंग है ये किसकी बनी होती है? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए टंगस्टन। क्या? Option number A tungsten. ध्यान रखेंगे। आगे चलते हैं। Diamond is an allotropic form of. Diamond किसका एलोट्रोपिक फॉर्म है? इसका आंसर है कार्बन। कार्बन के एलोट्रोप्स में कौन-कौन आते हैं? एक तो डायमंड आता है, ठीक है, और आपका दूसरा आता है ग्रेफाइट। क्या आता है? ग्रेफाइट, यानी जो आपकी पेंसिल में यूज़ होता है ग्रेफाइट, वही, ठीक है। डायमंड और ग्रेफाइट किसके एलोट्रोप्स हैं? कार्बन के। याद रखेंगे। आगे चलते हैं। एलपीजी कंसिस्ट ऑफ मेनली, जो आपके घर के अंदर जो कुकिंग सिलेंडर आता है, गैस सिलेंडर, उसके अंदर कौन सी गैस मिक्सचर्स होते हैं? उसके अंदर होता है आपका मीथेन होता है, ब्यूटेन होता है और प्रोपेन होता है। तो इन तीनों का मिक्सचर होता है, तो इसको ध्यान रखेंगे, मीथेन, ब्यूटेन, प्रोपेन। आगे चलते हैं।
Production of chlorofluorocarbon CFC gas which is proposed to be banned in India is used in which of the following domestic products. देखिए जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस है वो पहली बात तो आपकी रेफ्रिजरेटर्स यानी कि फ्रिज में यूज़ होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर हो गया। दूसरी बात ये है कि ये हमारी जो एटमॉस्फेयर में ओजोन परत होता है, ओजोन परत यानी ओजोन का फार्मूला ओ थ्री, ठीक, ओ थ्री ओजोन का जो फार्मूला यानी कि ये क्या करता है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन में से जो क्लोरीन होता है वो जा कर के आपका ओजोन के साथ रिएक्शन करता है और क्या का क्या रिजल्ट देता है, ये ओजोन लेयर का घटाने, उसकी जो परत की जो मोटाई है, ओजोन लेयर की जो मोटाई है परत की, उसको ये घटाता है, क्या कर देता है, घटा देता है, जिसकी वजह से ओजोन लेयर में हमारे छेद हो जाता है और सूरज से आने वाली अल्ट्रावायलेट रेज जो कि हमारे शरीर के लिए हानिकारक है, स्किन कैंसर का कारण बन सकती है, वो उसमें मदद करता है। इसलिए ओजोन लेयर का हमारे अर्थ के चारों तरफ होना बहुत ज़रूरी है। तो इसी वजह से क्लोरोफ्लोरोकार्बन को रेफ्रिजरेटर्स से हटा दिया गया है। तो अब आपको कम, क-, कमेंट करके बताना है कि अब कौन सी गैस इसके बदले में यूज़ हो रही है रेफ्रिजरेटर्स में। तो इसका आंसर क्या हो गया, रेफ्रिजरेटर। आगे चलते हैं। Which metal pollute the air of a big city, यानी कि हमारे, हम्म, हवा, जो शहरों की जो हवा है वो उसको पॉल्यूट सबसे ज़्यादा कौन सी गैस, मतलब कौन सा तत्व कर रहा है, मेटल, कौन सा मेटल सबसे ज़्यादा पॉल्यूट कर रहा है। तो इसका आंसर क्या है, लेड। लेड मेटल है जो कि किसमें यूज़, किसमें यूज़ किया जाता है, पेट्रोल में। पेट्रोल जब जलता है तो लेड बाहर निकल के आता है उस धुएँ में से, जो कि हमारे हवा में घुल जाता है और हमारे लिए भी नुकसानदायक है और भी कई तरीके से नुकसानदायक है। लेड को अगर हमारी बॉडी के अंदर मात्रा जाती है तो उससे हमारी याददाश्त शक्ति कमज़ोर होने लगती है और भी कई समस्याएँ होती हैं। तो इसका आंसर क्या हो गया, लेड। ध्यान रखेंगे, आगे चलते हैं। Which of the following is used as a moderator in nuclear reactor? Nuclear reactor में मॉडरेटर, पहले शब्द मॉडरेटर का काम होता है बीच बचाव करना, यानी कि कहीं पे भी अगर कोई, ए, जो झगड़ा हो रहा है तो उसमें आकर के बीच बचाव करना, यानी कि शांत करना है। तो मो-, अब जैसे ही न्यूक्लियर रिएक्टर में क्या, किसकी रिएक्शन होती है, न्यूक्लियर फ्यूल से जब रिएक्शन होती है तो उसमें एनर्जी जो निकलती है वो बहुत ज़्यादा ता-, एनर्जी निकलती है, तो उसको कंट्रोल करने के लिए मॉडरेटर का यूज़ किया जाता है। तो वो मॉडरेटर कौन है जो कि वो न्यूक्लियर रिएक्शन को कंट्रोल करता है? तो उसका आंसर है ग्रेफाइट। क्या डाला जाता है उसमें? ग्रेफाइट डाला जाता है ताकि वो न्यूक्लियर रिएक्शन जो हो रही है पावर प्लांट के अंदर, न्यूक्लियर रिएक्टर के अंदर, वो उसको कंट्रोल करके काम कर सके। ठीक है, ध्यान रखेंगे। आगे चलते हैं।
Which among the following is a positively charged particle emitted by a radioactive element? यानी कि जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स होते हैं हमारे, जैसे कि यूरेनियम, थोरियम, रेडियम, तो ये सब जितने भी होते हैं उसके अंदर से जो पॉजिटिव पार्टिकल्स होते हैं वो कौन से होते हैं? तो पहली बात इसका आंसर हो गया अल्फा रे, ठीक है, अल्फा रे, कौन सी रे? अल्फा रे, ठीक है, ध्यान रखेंगे, ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर है। आगे चलते हैं। Which of the following has a least penetrating power? ये सवाल मैंने पहले भी बता चुका हूँ अपनी पुरानी वीडियो में कि लीस्ट पेनिट्रेटिंग पावर किसका होता है, इसमें होता है आपका आंसर अल्फा पार्टिकल्स यानी सी। अगर देखिए आप पेपर लगा, एक पेपर की लेयर रखिए, फिर एक मेटल की लेयर रखिए, ठीक है, और फिर एक लेड की परत रखिए, तो जो अल्फा पार्टिकल होगा वो पेपर को पेनिट्रेट कर जाएगा लेकिन आगे नहीं जाएगा ज़्यादा। लेकिन जो बी, ये तो अल्फा हो गया, बीटा क्या करेगा, इनको भी पेनिट्रेट कर जाएगा, मतलब कि पेपर को भी पेनिट्रेट कर गया और आपका दूसरे मेटल को भी पेनिट्रेट कर जाएगा। और जो गामा, ये बीटा हो गया, और गामा क्या होता है, गामा पार्टिकल क्या करता है, वो पेपर को भी पेनिट्रेट कर जाएगा और मेटल को भी, और उसके बाद लेड को भी पेनिट्रेट करके आगे निकल जाएगा। तो सबसे ज़्यादा पेनिट्रेटिंग पावर अगर पूछी जाए तो गामा, और सबसे कम पेनिट्रेटिंग पावर पूछी जाए यानी तो उसका अल्फा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। आगे चलते हैं, इसका आंसर हो गया आपका alpha particles. Next, the isotopes of uranium capable of sustaining chain reaction. जो आपका न्यूक्लियर रिएक्टर या फिर बम जो यूज़ होते हैं न्यूक्लियर बम, उसमें कौन सा यूरेनियम का आइसोटोप यूज़ किया जाता है? तो इसका आंसर है यूरेनियम 235। यही वो फ्यूल है जो कि आपके न्यूक्लियर पावर, पावर प्लांट में यूज़ किया जाता है, और यही वो आइसोटोप है यूरेनियम का जो न्यूक्लियर बॉम्ब में भी यूज़ किया जाता है। तो अब आपको ये कमेंट करके बताना है कि आपके शहर के पास सबसे पास में न्यूक्लियर पावर प्लांट कौन सा लगा है, ठीक है। आगे चलते हैं। Who suggested that most of the mass of the atom is located in the nucleus? ऐसा किसने कहा था कि जो एटम होता है उसका जितना भी जो वेट है, मास है जो, वो न्यूक्लियस में ही होता है, ऐसा रदरफोर्ड जी ने कहा था। सबसे पहले एटम की खोज के बारे में जो स्टडी की थी वो किसने की थी? थॉम्सन ने की थी। फिर उसके बाद और भी कई सारे मॉडल्स आए जिसमें से रदरफोर्ड ने कहा था कि जो एटम, वो एटम होता है उसमें चारों तरफ ऐसे ऐसे शेल्स होती हैं, उसमें इलेक्ट्रॉन्स मूव करते हैं, बीच में होता है आपका न्यूक्लियस। तो उसने रदरफोर्ड ने कहा था कि जितना भी जो वेट होता है वो सारा का सारा वेट किस में होता है? न्यूक्लियस में होता है। और तो इसका आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर सी रदरफोर्ड। ध्यान रखेंगे, आगे चलते हैं।
In vulcanization natural rubber is heated with. Vulcanization में क्या होता है कि जो आपका जो पेड़ों में से रबर निकाला जाता है उसमें ऐसा कौन सा मटेरियल ऐड किया जाता है और उसको गर्म किया जाता है उसके साथ, जिसकी वजह से उसके अंदर स्ट्रेंथ बनती है रबड़ के अंदर लंबे समय तक के लिए। तो उसका आंसर है आपका सल्फर, यानी कि option number C, option number C sulphur. ठीक है, तो इसको ध्यान रखेंगे। अब इसमें आपका एक सवाल ये है, कमेंट करके आप बताइएगा कि जो रबर है वो किस पेड़ से निकाला जाता है। Next question, glass is made of the mixture of, जो आपका जो घरों में जो खिड़कियों में कांच लगे हैं या दरवाज़ों में कांच लगे हैं, वो जो ग्लास है वो किसके द्वारा बनता है, किन किन चीज़ों से बनता है। तो इसका आंसर हो गया आपका सैंड और सिलिकेट। सैंड आप जानते हैं रेत, और सिलिकेट के साथ मिल करके आपका ग्लास बनता है। ध्यान रखेंगे, ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर हो गया। आगे चलते हैं। Gypsum is added to cement clinker to, gypsum cement के अंदर क्यों मिलाया जाता है? जिप्सम का काम होता है कि जल्द से जल्द आपकी सीमेंट को सेटल करे, यानी कि आपने सीमेंट लगाई और उसका सूखने के लिए जैसे वो टाइट होती है, जैसे जैसे टाइम बढ़ता है तो वो पूरे दिन भी लग सकता है, लेकिन वो तुरंत सेट होती जाती है जल्द से जल्द कम समय में। तो इसका आंसर क्या हो गया, decrease the rate of setting of cement, तो यानी ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर हो गया। ध्यान रखेंगे, आगे चलते हैं। Which is the important raw material required in cement industry. Cement industry में सीमेंट बनाने के लिए किन मटेरियल्स की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है बनाने के लिए? तो इसका आंसर हो गया आपका लाइमस्टोन और क्ले, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। ध्यान रखेंगे, आगे चलते हैं। Which one of the following is the petroleum wax. Petroleum wax जो यानी कि आपका पेट्रोल में से जो आपका पेट्रोल को जब आप फिल्टर, मतलब आप जो कच्चा तेल होता है उसको फिल्टर करते हैं, फिर उसमें से कई तरीके के तेल निकलते हैं, जिसमें से एक पेट्रोलियम वैक्स भी निकलता है। वो उसका बचा कुचा वेस्ट होता है जिसको यूज़ किया जाता है कई तरीके की चीज़ों में, जैसे कि आपकी मोमबत्ती बनाने में, पेट्रोलियम जेली बनाने में, यानी कि आपकी वैसलीन वगैरह। तो इसका फ़िलहाल आंसर क्या हो गया, पैराफिन वैक्स, यानी क्या हो गया answer paraffin wax, option number A. तो आगे चलते हैं। What is the unit for measuring the amplitude of sound. जैसे लेंथ को नापने के लिए मीटर होता है, वॉल्यूम को नापने के लिए लीटर होता है, इसी तरीके से साउंड को नापने के लिए क्या होता है, डेसिबल, ऑप्शन नंबर ए। इसकी यूनिट को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, डीबी से, डेसिबल। ठीक है, ध्यान रखेंगे, आगे चलते हैं।
One kilometre is equal to how many miles? एक किलोमीटर में कितने माइल्स होते हैं? तो इसका आंसर है ज़ीरो पॉइंट सिक्स टू। तो इससे एक सवाल ये भी बनता है कि एक माइल में कितने किलोमीटर होते हैं? तो एक माइल में किलोमीटर होते हैं आपके one point six one kilometre. ध्यान रखेंगे, आगे चलते हैं। One horse power is equal to, एक हॉर्स पावर में कितने वॉट्स होते हैं? तो इसका आंसर है आपका सेवन फोर्टी सिक्स वॉट्स। वैसे होते हैं seven forty five point seven, लेकिन उसको हम क्या मान के चलते हैं? सेवन फोर्टी सिक्स वॉट्स। ठीक है, आंसर है seven forty six watts, option number A. ध्यान रखेंगे, आगे चलते हैं। Bar is the unit of, same unit का क्वेश्चन है, यानी कि जो बी ए आर बार है ये किसकी यूनिट बताता है? ये प्रेशर, एटमॉस्फेरिक प्रेशर की यूनिट बताता है। ठीक है, ध्यान रखेंगे, आगे चलते हैं। Kilowatt is the unit of, kilowatt किसकी यूनिट है? पावर की। याद रखें, आगे चलते हैं। Electric current is measured by, जो करंट होता है आपके घरों में जो आता है वो किस से मेजर किया जाता है, कौन सा मीटर? तो उसका आंसर है एम मीटर। क्या? M meter, option number C. याद रखेंगे, आगे चलते हैं। Knot is a unit of speed of which of the following. जो नॉट है उस, वो किसकी यूनिट है स्पीड नापने की? जो आपके समुद्र में जहाज चलते हैं, शिप्स चलते हैं, बोट्स चलती हैं, इन सब की जो स्पीड नापी जाती है वो आपकी नॉट में नापी जाती है। तो अब आपको ये बताना है कमेंट करके कि एरोप्लेन की स्पीड की यूनिट क्या होती है। कमेंट बॉक्स में जल्दी जल्दी टाइप करके बताइए। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो गया, शिप्स। आगे चलते हैं। तो आज हम मरकरी और या फिर जिसको हम हिंदी में बुध ग्रह कहते हैं उसके बारे में कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं। जो आपका मरकरी होता है, बुध ग्रह, वो सूरज की परिक्रमा करने में 88 दिन का समय लगाता है। धरती कितना लगाती है? 365 दिन और 6 घंटे। ठीक है, धरती 365 दिन और 6 घंटे लगाती है। तो इसका आंसर ये हो गया पहला। ठीक, दूसरा फैक्ट, बुध ग्रह का कोई उपग्रह नहीं है। जैसे धरती का उपग्रह कौन सा है? चाँद नेचुरल है। नेचुरल सैटेलाइट धरती का कौन सा है? नेचुरल उपग्रह कौन सा है? चाँद। ठीक है, बुध ग्रह का कोई नहीं है। अगला, बुध ग्रह का जो घनत्व है वो 5.5 है, जो कि लगभग पृथ्वी के बराबर ही है। ठीक है, अगला सवाल, सूर्य से सबसे निकट स्थिति होने के बावजूद बुध सूर्यमंडल के सबसे गर्म ग्रहों में दूसरे स्थान पर आता है। तो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है लिख करके कि पहले नंबर पे कौन आता है, ठीक है। नेक्स्ट, बुध ग्रह पर गुरुत्वाकर्षण पृथ्वी की अपेक्षा सिर्फ 38% ही है। तो यानी कि धरती पर गुरुत्वाकर्षण ज़्यादा है, बुध पर 38% है, यानी कि आप वहाँ पे अच्छे से लंबी छलांग, ऊंचाई तक छलांग लगा सकते हैं काफ़ी दूर तक, ठीक है। तो ये थे आज के फैक्ट्स मरकरी के बारे में। आशा करता हूँ आज की वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर कीजिए। प्लीज़ बेल आइकन पर दबाइए और हमें सपोर्ट कीजिए। बाय बाय, धन्यवाद, जय हिंद।